Hello everyone, welcome to smart study by Jyoti Nain. मेरा नाम है Jyoti और आज की क्लास का टॉपिक है हमारा the Prague school. हमारा Literary_Theory में ये लेक्चर फाइव है। इससे पहले हम स्ट्रक्चरलिज्म में क्या-क्या कर चुके हैं। हमने सबसे पहले लेक्चर में किया था स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरलिज्म, इसकी करेक्टरिस्टिक्स और फर्डिनेंड डी सोस्यूर। फिर हमने किए थे, अ, कुछ रशियन थिंकर्स, जिनको रशियन फॉर्मलिस्ट भी बोला गया था, ठीक है। उसमें कौन-कौन थे हमारे, पहले, पहले हमने उनकी कुछ करेक्टरिस्टिक देखी जो रशियन फॉर्मलिस्ट थे। फिर हमने, अ, र-, अ, वन बाय वन वो राइटर किए जितने भी रे-, इस ग्रुप में थे। सबसे पहले थे हमारे विक्टर शक्लोव्स्की, उसके बाद आते हैं हमारे Boris, Boris Tomasevski and then Boris Eikhenbaum और फिर मिखाइल बख्तिन। जो हमारे विक्टर शक्लोव्स्की हैं उनमें क्या याद रखना था, एक टर्म थी जो उनके आर्ट एज टेक्निक एक ऐसे होता है उसमें ये कॉइन करते हैं डीफैमिलराइजेशन। फिर हमारे बोरिस तोमाशेव्स्की, उनकी दो टर्म इंपॉर्टेंट हैं, कौन सी कौन सी हैं, एक तो थी, अ, फैबुला और दूसरी थी शूजेट, ठीक है। फैबुला का मतलब स्टोरी, सूजेट का मतलब, अ, प्लॉट, ठीक है। फिर हमने जो बोरिस एकिनबम थे उन्होंने क्या, उन्होंने क्या बोला, एकिनबम थे तो उन्होंने क्या बम गिराया, इन्होंने बोला एक कंसेप्ट दिया स्केच, जिसका मतलब होता है टू टेल, मतलब it is a form of narrative, ठीक है। फिर मिखाइल बख्तिन आते हैं जो एक मेजर फिगर है, उनके बारे में तो क्या ही बोलना, उनकी इतनी टर्म्स की हैं हम, लाइक हेट्रोग्लोसिया, कार्निवलस और, अ, पॉलीफनी, डायलॉजिज्म, क्रोनोटोप, ठीक है। लास्ट लेक्चर में हमने उनको कवर किया है। आज हम करेंगे the Prague school, ठीक है। तो चलिए आज का लेक्चर हम स्टार्ट कर लेते हैं। ये थोड़ा रिवीजन है। अगर आपको पिछले वाले लेक्चर में मतलब कुछ भी याद नहीं है ना, तो जो आज मैंने थोड़ा सा ओवरव्यू दिया ना, सिर्फ ये याद रख लेना, ये भी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। किसकी टर्म्स किसकी हैं और कौन सा राइटर कहाँ से किस थियरी से जुड़ा है या किस स्कूल से जुड़ा है, ठीक है। तो चलिए देर ना करते हुए अपना लेक्चर स्टार्ट कर लेते हैं। अब बात करते हैं हम the Prague school. It is also called PLC, मतलब Prague_linguistic_circle। जैसा कि नाम से पता चल रहा है एक लिंग्विस्टिक स्कूल था, ठीक है, एक सर्कल था। It is a language and literary society. एक सोसाइटी थी, अ ग्रुप ऑफ पीपल था जिसमें कुछ राइटर्स थे। वो राइटर्स ये हैं Roman Jakobson, Jan Mukarovsky, Felix Wedica, Rene Vacek, Josef Vacek, Edmund Husserl and Emil Benvenstein, Ben when Ben Veniste, Benveniste. देख लेना जो भी प्रोनाउंसिएशन है, बस आपका एम क्या होना चाहिए, ये जो राइटर है वो याद होना चाहिए Prague स्कूल से कौन-कौन रिलेटेड है, ठीक है। और it is formed in 1926।
ये 1926 में आया और उसका मेन एम क्या था? They try to analysis analysis the structuralist theory जो स्ट्रक्चर जो फर्डिनेंड डी सोस्यूर की जो स्ट्रक्चरलिज्म जो थियरी है, उसको एनालाइज करने की कोशिश की है, ठीक है? मतलब उन, उस पर अपने व्यू दिए हैं, भाई हमारे व्यू क्या हैं और उनके व्यू क्या थे, ठीक है? तो ये सभी इंपॉर्टेंट हैं। अगर आपको थोड़ा सा ट्रिक याद करनी है, भाई मैं बता दूँ मैंने कैसे याद किया था इनको, थोड़ा सा ट्रिक देख लेते हैं, जो ये राइटर्स हैं इंपॉर्टेंट हैं, तो ऐसे याद कर लेना। एक स्टोरी, छोटी सी स्टोरी बताती हूँ, उसको सुनो ध्यान से, मतलब स्टोरी बता रही हूँ, ट्रिक, ठीक है? ट्रिक है ये सिर्फ, मतलब कंसेप्ट इसका कोई लेना देना नहीं, सिर्फ एक ट्रिक है आपको ये राइटर याद करने की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रोमन जैकोबसन थे, मतलब एक जैकोब नाम का एक पर्सन था, उसने पीएलसी बनाने की बन, बनाने के बारे में अपने फ्रेंड से डिस्कस किया, ठीक है? सब एग्री हो गए, चलो पीएलसी बनाते हैं, Prague linguistic स्कूल बनाते हैं जैकोब। तो क्या होता है, उन्होंने फिर वोडका पी, मतलब एक ड्रिंक होती है वोडका, उसके बाद सभी मुकर गए। वोडका से क्या होना गई, फेलिक्स वेडिका एंड फिर मुकर गए मक्रोवस्की, ठीक है? मतलब जैकोब ने एक पीएलसी बनाने की डिस्कस की अपने फ्रेंड्स के साथ, उन्होंने प्लान बनाया, लेकिन वोडका पीकर वो सभी मुकर गए प्लान से। फिर एक ये सभी बैन वैन स्टेन, एक वैन में बैठकर, वैन वैन, एक वैन में बैठकर नहीं, वैन में बैठकर एक वेल पर गए। बैन वैन स्टेन से एमली बैन when Ben when नाइस्ट क्या है प्रोनाउंसिएशन जो कुछ भी है देख लेना। एक वैन में बैठकर एक वेल पर गए, एक वेल, इसको याद रखना, एक वेल, इसे बनेगा वेलिक, एक वेल, मतलब ये बैन अपनी बहन की वैन में बैठकर एक वेल पर गए, रेने वे, वेलिक बन गया यहाँ से, एक वेल से वेलिक, वेलिक बन गया। फिर क्या हुआ, एक वेल पर गए और वहां वैसे ही हंसने लगे, और वहां वैसे ही, वैसे से वैस्चेक और हंसने से हसरेल, ठीक है? तो इनको याद कर लेना। क्या हुआ, जैकोब ने एक प्लान बनाया पीएलसी बनाने का, लेकिन वोडका पीकर सभी मुकर गए, मुकर गए मैक्रोवस्की। फिर बहन बहन की वैन में बैठकर एक वेल पर गए, वेल एक, वेल एक, और वैसे ही, वैसे से वैस्चेक, और वैसे ही वहाँ पे हंसने लगे वेल पर जाकर, ठीक है? ठीक थी ये बस याद करने की। अभी बात करते हैं दोबारा से कंसेप्ट पर आते हैं, ठीक है? ये सभी, इन सभी को जो ग्रुप हमने डिस्कस किया उनको ट्रांजिशन स्टेज बोला है। किन्होंने बोला है, बो, किन्होंने बोला है? टेरी एगलेटन, एक हमारे इंपॉर्टेंट राइटर हैं ये भी। टेरी एगलेटन ने they he called them a transition stage writer, मतलब एक ट्रांजिशन स्टेज बोला है उनको, between Russian formalism and structuralism, ठीक है? रशियन फॉर्मलिज्म भी हम पढ़ चुके हैं और स्ट्रक्चरलिज्म भी पढ़ चुके हैं, तो इनके बीच की एक ट्रांजिशन स्टेज बोला है। किनको बोला है? जो हमारे प्रैग स्कूल से बी पी एल सी सर्कल के जो ये लिंग्विस्टिक्स हैं, इनको बोला है टेरी एगलेटन। इंपॉर्टेंट टर्म है ये, याद रखना।
फिर ये बात करते हैं क्या करेक्टरिस्टिक्स हैं, मतलब इनका क्या एम था, ठीक है, इनकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है। ये बोलते हैं पोइम्स के बारे में बात करते हैं। पोइम क्या है, एक फंक्शनल स्ट्रक्चर, पोइम एक फंक्शनल स्ट्रक्चर है। हमारे जो स्ट्रक्चरलिस्ट हैं वो क्या बोल रहे थे, पोइम को एक स्ट्रक्चर बोल रहे थे ना, वो हर चीज़ को स्ट्रक्चर बोल रहे थे, लेकिन ये बोलते हैं एक फंक्शनल स्ट्रक्चर है जहाँ पे सिग्निफायर और signified are governed by set of relations. वहाँ पे सिग्निफायर और सिग्निफाइड एक सेट ऑफ रिलेशंस के थ्रू गवर्न होते हैं। कहाँ पे, एक पोइम में। और पोइम क्या है, एक फंक्शनल स्ट्रक्चर है, ये बात याद रखना, ठीक है। क्या बात याद रखनी है, पोइम क्या है, एक functional structure according to Prague linguistics, ठीक है। और स्ट्रक्चरलिस्ट क्या, स्ट्रक्चरलिस्ट क्या बोल रहे थे, पोइम को एक स्ट्रक्चर बोल रहे थे, ठीक है। और वो क्या बोल रहे थे, साइन, सिग्निफायर और सिग्निफाइड, ये दोनों यहाँ पे सिग्निफायर ही लिखे गए, यहाँ पे सिग्निफायर और सिग्निफाइड है, एक जगह फाइड लिख लेना, ठीक है। जो स्ट्रक्चरलिस्ट की बात करती हूँ अभी मैं, स्ट्रक्चरलिस्ट क्या बोल रहे थे, हमारे जो फर्डिनेंड डी सोशोर है वो क्या बोल रहे थे कि सिग्निफायर और सिग्निफाइड के बीच आर्बिट्रेरी रिलेशनशिप है, रिलेशनल रिलेशनशिप है या फिर सिस्टमेटिक। सबसे पहले इंपॉर्टेंट क्या है, वो बोल रहे थे सिग्निफायर और सिग्निफाइड के बीच आर्बिट्रेरी रिलेशनशिप है, लेकिन ये क्या बोलते हैं, इनके बीच जो इनका जो रिलेशन है वो governed by a set of relations, बस ये याद रखना है यहाँ से। फिर आगे बोलते हैं every text has a dominant level, her text में एक डोमिनेंट लेवल होता है, that influence and affect other level. मतलब एक टेक्स्ट है उसमें एक डोमिनेंट लेवल है, मतलब अथॉरिटी अथॉरिटेटिव फिगर है, एक पावर में है, जो छोटे छोटे लेवल्स को एक अथॉरिटी है यहाँ पे छोटे छोटे उनको हैंडल करती है, ठीक है। तो ऐसे बात कर रहे हैं ये। एक मिनट, let me pen, मैं पेन ले लेती हूँ, let me take pen. तो फिर ये बोलते हैं एक डोमिनेंट लेवल है, ये डोमिनेंट लेवल है हमारा, और यहाँ पे छोटे छोटे लेवल हैं, इसको ये गवर्न कर रही है। मतलब कैसे, मेरी कोई टेक्स्ट है, मेरा क्या पर्पज है, मैं उस टेक्स्ट में क्या बताना चाहती हूँ, मैं लिटरेरी थ्योरी पे बात कर रही हूँ, मैं ब्रिटिश हिस्ट्री पे बात कर रही हूँ, या फिर मैं दलित लिटरेचर पे बात कर रही हूँ, एक मेरा एक डोमिनेंट लेवल होगा, मेरा कोई पर्पज होगा, उसमें मैं फिर छोटे छोटे लेवल हैं उस उन पे मैं लाइक लिटरेरी थियरी में मैं स्ट्रक्चरलिज्म पे बात करूँगी, पोस्ट स्ट्रक्चरलिज्म पे बात करूँगी, फिर मैं फेमिनिस्ट थियरी के बारे में बात करूँगी, या फिर वो लेस्बियन या गे थियरी पे बात करूँगी, या फिर हिस्टोरियंस पे बात करूँगी। ये छोटे छोटे लेवल हैं, लेकिन इन सभी लेवल का एम क्या है, लिटरेरी थियरी को आपके सामने बताना, उसको सिंप्लीफाई करना, तो एक डोमिनेंट लेवल है ये। या फिर आप कह सकते हैं किसी आ, कोई लाइक क्या बोल सकते हैं, कोई स्टोरी है, स्टोरी में मैं क्या बताना चाहती हूँ, लाइक मैं आज के समाज का जो पॉलिटिकल कंडीशन है उसको डिस्क्राइब करना चाहती हूँ, उसके अंदर फिर मैं थोड़ा सा मिर्च मसाला भी लगा दूंगी, लाइक कुछ इंटरल्यूड डाल दूंगी, हंसी मजाक डाल दूंगी, किसी जो पॉलिटिशियन है उनकी रिलेशनशिप डाल मतलब जो, लेकिन मेरा एम क्या है पॉलिटिकल बैकग्राउंड को डिस्क्राइब करना। तो मेरा जो एम है वो इन छोटे छोटे लेवल्स को प्रभावित करेगा, ठीक है? तो ये बात कर रहे हैं। तो यहाँ से क्या याद रखना है? फंक्शनल पोइम क्या एक फंक्शनल स्ट्रक्चर है और each text has a one dominant level that influence and affect other levels, ठीक है? फिर बात करते हैं ये, हमने करेक्टरिस्टिक्स बात की है, अब बात करेंगे फिर ये और टर्म लेके आते हैं सीजन रीडर रीडर और ordinary ordinary reader season reader और ऑर्डिनरी रीडर इनको सिर्फ़ ऐसे ही याद कर लेना, इनको मैं कभी वन डे कंसेप्ट में अच्छे से एक्सप्लेन करूँगी, ठीक है? इनको अगर एक्सप्लेन करने लगी ना तो लेक्चर बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है? ज़्यादा पूछा भी नहीं जाता यहाँ से क्वेश्चन। फिर बात करते हैं ये एक मॉडल ऑफ़ लिटरेरी कम्युनिकेशन, एक लिटरेरी कम्युनिकेशन पर एक मॉडल लेके आते हैं और उसमें बताते हैं इस एक लिटरेरी मॉडल है, उसके तीन फैक्टर्स हैं, थ्री फैक्टर्स के बारे में बात करते हैं। वो फैक्टर कौन कौन है? एक तो हमारे राइटर हैं, फिर लिटरेरी वर्क है और एक रीडर है। कैसे है? एक लिटरेरी कम्युनिकेशन है, एक मॉडल ऑफ़ लिटरेरी कम्युनिकेशन है, उसमें राइटर हैं जो बुक लिखते हैं, लिटरेरी वर्क है जो मैंने बना दिया है, और फिर हमारे रीडर आते हैं। इन तीन को वो बताया है, फैक्टर बताया है एक लिटरेरी कम्युनिकेशन मॉडल का। कैसे है? मतलब इन्होंने ही अपनी बात कुछ यहाँ पे कोड की, फिर इस मतलब एक मिनट, इन्होंने अपनी बात यहाँ पे डाली कोड की, लेकिन जो रीडर है इसको डिकोड करेगा, ठीक है, ऐसे बात कर रहे हैं। तो ये बताते हैं कि लिटरेरी कम्युनिकेशन मॉडल में तीन फैक्टर काम करते हैं, कौन कौन है? राइटर, लिटरेरी वर्क और रीडर, ठीक है। ये तीन फैक्टर, इनसे ही एक लिटरेरी वर्क बनता है। ये इस बार इस बारे में बात करें तो क्या था हमारा जो Prague linguistics Prague linguistics हैं उनका ग्रुप याद करना आपको, और करेक्टरिस्टिक्स हैं, पोइम को वो फंक्शनल स्ट्रक्चर बोल रहे हैं। एक टेक्स्ट में एक डोमिनेंट लेवल होता है, फिर वो सीजन्ड और ऑर्डिनरी रीडर के बारे में बात कर रहे हैं, फिर एक मॉडल के बारे में बात कर रहे हैं जो लिटरेरी कम्युनिकेशन मॉडल है। भाई लिटरेरी कम्युनिकेशन मॉडल का मतलब हमारा लिटरे हमारा जो लिटरेरी वर्क है, जो भी हमारा एक लिटरेरी वर्क मतलब कोई भी टेक्स्ट है, उसमें कैसे कम्युनिकेशन होता है उसके बारे में बात करते हैं। अभी हम उन जो राइटर्स जिनकी हमने बात की थी उनको one by one by sorry थोड़ा जल्दी जल्दी बोलने में थोड़ा टंग में <laughs> प्रॉब्लम हो जाती है, वन बाय वन उनको डिस्कस करते हैं। पता ही नहीं चलता कब मैं जल्दी जल्दी बोलने लगती हूँ, मतलब मैं धीरे बोलने की कोशिश करती हूँ लेकिन पता नहीं कैसे जल्दी जल्दी हो जाता है सब।
तो चलिए देखते हैं। सबसे पहला हमारा Jan Mukarovsky, सबसे पहले राइटर है। अब हमें क्या करना है, इनके बैकग्राउंड में नहीं जाना है, हमें पीएचडी नहीं करनी है इन इनके ऊपर, हमें सिर्फ क्या देखना है कि हमारे नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है। अगर आप हर एक राइटर को डीपली करने लगोगे ना तो आप शायद दो चार राइटर ही कर पाओगे विद इन वन मंथ, अगर अच्छे से करोगे तो। तो हमें नहीं करना ऐसा कुछ, क्या क्या बैकग्राउंड है इनका, क्या है क्या नहीं, सिर्फ हमने ये देखना है जो नेट के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। तो Jan Mukarovsky क्यों इंपॉर्टेंट है, ये लिटरेरी टर्म्स देते हैं। आर्टिस्टिक प्रोडक्ट, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट को ये टू टाइप्स में डिवाइड करते हैं, एक मटेरियल आर्टिस्टिक मटेरियल प्रोडक्ट और दूसरा दूसरा बोलते हैं ये एस्थेटिक, एस्थेटिक आर्टिस्टिक प्रोडक्ट। अब ये आर्टिस्टिक प्रोडक्ट क्या है, ये बताते हैं कि जो लिटरेचर और सोसाइटी, इनमें जो रिलेशनशिप होती है, इनमें जो टेंशन होती है, टेंशन मतलब कंफ्लिक्ट, कंफ्लिक्ट नहीं बोल रहे, मतलब इनके बीच में जो रिलेशनशिप होती है, लिटरेचर हमारा सोसाइटी को प्रभावित करता है और हमारा सोसाइटी हमारे लिटरेचर को प्रभावित करती है। कैसे, लाइक like, कैसे, जैसे मैं मैं कोई अपने आप को हरियाणा से समझूं, या मैं अपने आप को गुजरात से समझूं, या मैं अपने आप को राजस्थान से समझूं, या फिर मैं इंडियन समझूं, या मैं अपने आप को आ, मतलब फॉरेन कंट्री से बिलोंग समझूं। अगर मैं कोई वर्क लिख रही हूँ हरियाणा में बैठ के, तो मेरे वर्क में मेरे हरियाणा की झलक दिखेगी। अगर मैं राजस्थान में बैठ के कोई वर्क लिख रही हूँ, मतलब वहाँ से बिलोंग करती हूँ, बैठ कर नहीं, मैं वहाँ से बिलोंग करती हूँ, तो मेरे लिटरेचर में उसकी झलक दिखेगी, मतलब मेरी सोसाइटी को वो रिप्रेजेंट करेगी। मैं वहाँ की लाइक एक छोटी सी बात ले लूँ, मैंने मेरे को कोई लेडी एक्सप्लेन करनी है उसका कैसे पहनावा है, वो कैसे बिहेव करती है, तो मैं उसकी एक छोटी सी ड्रेसिंग सेंस की बात करूँ, मतलब छोटी सी बात बता रही हूँ मैं आपको, तो मैं उसको कैसे एक्सप्लेन करूँगी अगर मैं राजस्थान से हूँ। मैं बताऊंगी उन्होंने एक घाघरा टाइप से पहना हुआ है, घाघरा चोली टाइप से कुछ पहनावा है उनका, और उनके वो रेत में चल रही हैं या कुछ भी, कुछ भी। मैं जैसी सोसाइटी में रहती हूँ, अगर मैं हरियाणा में रहती हूँ तो मैं जैसे कहीं ना कहीं उनकी मेरी पर्सनैलिटी से झलकेगा कि मैं हमारा कैसा खान पान है, हमारा कैसा पहरावा है, या हमारी लैंग्वेज है। लाइक मैं कोई लैंग्वेज ही बोलती हूँ तो मेरी लैंग्वेज से पता चल जाता है कि हम कहाँ से हैं, है ना। तो ऐसा ही लिटरेरी लिटरेचर में या लिटरेरी वर्क में होता है। शायद मैंने थोड़ा कंफ्यूजिंग कर दिया। लाइक एक पेंटिंग की बात करते हैं, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट में हम एक पेंटिंग की बात कर सकते हैं। मैं एक पेंटिंग बनाती हूँ, ठीक है, मैंने एक पेंटिंग बनाई, मैंने नहीं, दो पर्सन हैं हम, एक मिनट मैं इसको अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ। दो पर्सन हैं, उन्होंने पेंटिंग बनाई, एक बंदा है हरियाणा से, फिर मैं हरियाणा का एग्जाम्पल लूँगी, और एक है राजस्थान से। पेंटिंग बनाई दोनों ने लेडी की, मैंने बनाई एक लाइक थोड़ा पंजाबी सूट वाली लेडी की, उन्होंने सूट सूट पहना हुआ है, ठीक है, और यहाँ इन्होंने बनाई घाघरा चोले पहने हुए हैं, उनके सर पे मटका है, कुछ इस टाइप से। तो इस पेंटिंग में, इस पेंटिंग को देखकर क्या कोई समझ समझ नहीं सकता कि मैं कहाँ से बिलोंग करती होंगी, या तो मैं पंजाब से या फिर मैं हरियाणा से। मेरे इस पेंटिंग को देखकर ये आप अंदाज़ा लगा सकते हो, चाहे मैं नहीं बिलोंग करती, लेकिन मेरा कल्चर, मेरी सोसाइटी, मेरा कंटेक्स्ट वहाँ पे झलकेगा, है ना। राजस्थान में का पहरावा अगर मैं दिखा रही हूँ तो वहाँ से, वहाँ पे भी उनका दिख रहा है। तो हमारी जो आर्टिस्टिक प्रोडक्ट हैं उनसे हमारी सोसाइटी की झलक दिखती है। अगर मेरी सोसाइटी में आजकल कुछ पॉलिटिकल प्रॉब्लम है और मैं कोई वर्क लिख रही हूँ, तो क्या मैं उस पॉलिट अगर मैं इंटरेस्टेड हूँ उस टॉपिक में, अगर वो पॉलिटिकल जो कन्फ्लिक्ट है वो मुझ पर असर डाल रहा है, तो मेरे वर्क में वो चीज़ झलकेगी, ठीक है। ये ये बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं, मतलब ये मस्ट नहीं है, ये बात ज़रूरी नहीं है, लेकिन मैं इनके बारे में बता रही हूँ भाई ये क्या बोल रहे हैं। भाई ये बोल रहे हैं आपका लिटरेचर, अगर मेरा आ, मैं ये भी बोल रहे हैं भाई लिटरेचर भी प्रभावित करता है सोसाइटी को। कैसे? मैंने कोई बुक लिख दी, उस बुक पे आपने कोई मूवी बना दी, वो मूवी मेरी सोसाइटी को प्रभावित करेगी। कैसे? हम जो हीरो हैं, एक्टर्स हैं, उनको देखकर वैसा ही मतलब हमारा स्टाइल कर लेते हैं कपड़ों का, हमारा फैशन है, है जैसे, तो हम कहाँ से लेके आते हैं अपना स्टाइल पहनावे का? हम मूवी देखते हैं, वहाँ से लेके आते हैं। मूवी कहाँ से आई है? कहीं किसी स्टोरी से आई है, या तो वो रियल है, रियल है तो वो कहीं ना कहीं लिखी भी गई होगी। तो इस टाइप से एक सर्कल है, सब लिटरेचर सोसाइटी को प्रभावित करता है। अगर वो मोरालिटी दिखा रहा है तो हमारी सोसाइटी में कुछ मोरल्स दे के जाएगा, कुछ डायडेक्टिक कुछ पर्पज़ का है तो फिर कुछ अच्छाई दे के जाएगा, या फिर कुछ लाइक लाइसेंटियस है, कुछ इस अलग चीज़ है तो वो भी प्रभावित करता है, ठीक है। ऐसे ही सोसाइटी और लिटरेचर प्रभावित करते हैं। और क्या बोलते हैं, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट आप समझ चुके होंगे अब, ठीक है। और ये हमारे आर्टिस्टिक प्रोडक्ट, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट कुछ भी हो सकता है हमारा, ठीक है। आर्टिस्टिक प्रोडक्ट एक पेंटिंग भी हो सकती है, हमारा लिटरेचर भी हो सकता है, ठीक है, हमारा डांस भी हो सकता है, कला, कला तो कुछ भी हो सकती है। और ये बोल रहे हैं लिटरेचर और सोसाइटी का जो बीच टेंशन है, जो उनके बीच रिलेशनशिप है, हमारे आर्टिस्टिक प्रोडक्ट जो कि हमारा लिटरेचर है, हमारी पेंटिंग है, उसमें देखने को मिलता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन कर दिया है ना। तो आगे बात करते हैं, ये अभी आर्टिस्टिक प्रोडक्ट को टू टाइप से डिवाइड कर दिया, इसको बाद में देखते हैं, सेकंड वाले पॉइंट को, इस पॉइंट को बाद में देखते हैं, पहले इसकी बात करते हैं जो मैंने अभी बताया था। और जो आर्टिस्टिक प्रोडक्ट है टू टाइप से डिवाइड किया हुआ है, वो देखते हैं पहले। दो टाइप से डिवाइड किया इन्होंने, आर्टिस्टिक प्रोडक्ट को इन्होंने आर्ट फैक्ट बोला है। वहाँ पे लिखा हुआ था ना मैंने ब्रैकेट में, हम्म, देखो ये लिखा हुआ आर्टिस्टिक प्रोडक्ट is art fact, ठीक है। तो ये आर्ट फैक्ट, इस आर्टिस्टिक प्रोडक्ट को ये बोलते हैं। एक तो मटेरियल आर्ट फैक्ट होता है, एक एस्थेटिक आर्ट फैक्ट होता है। मटेरियल आर्ट फैक्ट क्या होता है? Physical object of a painting और बुक, मतलब ये पेंटिंग है या फिर इसको बुक लगा लो, कुछ भी लगा लो, ये जो इसकी फिजिकल अपीयरेंस है, कैसे दिखती है, कैसा कवर है, या फिर अगर पेंटिंग है तो इसकी बाउंड्री क्या क्या है क्या नहीं है, ऐसे, ठीक है। इसमें किसकी पिक्चर बनी हुई है, रोज़ है, ये है, वो है, जो कुछ भी है, या बुक है, बाहर से कवर कैसा है, जो फिजिकल जो इसका स्ट्रक्चर है, फिजिकल ऑब्जेक्ट है जो हमें दिखाई दे रहा है। अस्थेटिक, अस्थेटिक आर्ट फैक्ट क्या होता है? Human interpretation of the physical object. जो ये फिजिकल ऑब्जेक्ट है इसकी ह्यूमन इंटरप्रिटेशन मतलब हमारे द्वारा जब उसका मीनिंग निकाला जाता है। अगर कोई पेंटिंग में कोई लेडी है, एक पेंटिंग आई थी काफ़ी टाइम पहले, उस टाइम मैं काफ़ी छोटी थी, उस पेंटिंग में काफ़ी चली थी वो, वो लेडी बैठे हुए बैठे हुए होते हैं ऐसे, मतलब लाइक अब पेंटिंग तो मुझे नहीं बनानी आती, मतलब अपने घुटनों पर उसने सर रखा हुआ है। कैसे बनाऊं ऐसे, नहीं मुझे नहीं आएगी बनानी। तो घुटनों पर अपने उसने वो सीधा बैठी हुई है, उसने घुटने ऊपर उठा रखे हैं और अपने घुटनों पर उसने सिर रखा हुआ है। ये पेंटिंग है मेरी, ठीक है। ये तो थी, मतलब हमें दिखाई दिया ऐसे लेडी बैठी हुई है, लेकिन जब हम इसकी ह्यूमन इंटरप्रिटेशन करेंगे, जब हम मीनिंग निकालेंगे, भाई ये ऐसे क्यों बैठी हुई है, क्या कारण हो सकता है, क्या इसकी स्टोरी है, क्या ये सैड है या फिर अपनी हंसी छुपाने की कोशिश कर रही है, मतलब नीचे मुख करके, मतलब कुछ भी इंटरप्रिटेशन, ये बता रही हूँ ना मैं, हम कुछ स्टोरी बनाने लगते हैं, उसकी मीनिंग निकालने लगते हैं, या फिर कोई बुक है, ये इसका फिजिकल ऑब्जेक्ट है, ये बाहर से जो दिखाई दे रहा है। जब हम इसका मीनिंग निकालते हैं, बुक को लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं और मीनिंग निकालते हैं उसका, समझते हैं अच्छा ये बुक तो फिलोसफी पे थी, अच्छा ये बुक तो इंग्लिश लिटरेचर से जुड़ी हुई है, अच्छा ये तो पॉलिटिक्स पे है, ऐसे, ठीक है। तो समझ चुके होंगे। मटेरियल आर्ट फैक्ट क्या है? Physical object of a painting और बुक। एस्थेटिक आर्ट फैक्ट क्या है? ह्यूमन इंटरप्रिटेशन। ह्यूमन इंटरप्रिटेशन मतलब जब ह्यूमन के द्वारा उसका इंटरप्रेट किया जाता है, उसका मीनिंग निकाला जाता है, ठीक है। अभी बात करते हैं ये आगे, artefact change with change in social condition. अब ये बात तो आप बहुत इजीली समझ सकते हो, कैसे? अभी मैंने इतना बड़ा लेक्चर दिया था अभी लास्ट स्लाइड में, भाई लिटरेचर और सोसाइटी एक दूसरे को प्रभावित करते हैं, ठीक है। अगर लिटरेचर और सोसाइटी प्रभावित करते हैं एक दूसरे को, वो हमारे आर्ट फैक्ट में दिखती है। वो आर्ट फैक्ट अगर सोसाइटी में चेंज होगा तो क्या आर्ट फैक्ट इफ़ेक्ट नहीं होगा, इफ़ेक्ट होगा, पहले ही बोलती हूँ इफ़ेक्ट होता है। अगर सोसाइटी में चेंज आया तो हमारे आर्ट फैक्ट में भी चेंज आएगा, हमारी पेंटिंग में भी चेंज आएगा, हमारी बुक्स में भी चेंज आएगा, है ना। तो ये बोला है आर्ट फैक्ट या artistic product change with the change in the social condition, ठीक है, ये सोशल कंडीशन के साथ चेंज हो जाता है, बस इतना ही। अभी बात करते हैं, दोबारा से उस पर जाते हैं हम जो मैंने बोला था। अब बात करते हैं एस्थेटिक फंक्शन। एस्थेटिक अभी बताया था ना, human interpretation, it is ever shifting boundary. इसको ये डायनेमिक बोल रहा है, ये, ये भी चेंज होती रहती है। अभी जैसे आर्ट, जो आर्ट फैक्ट है वो सोशल कंडीशन के साथ चेंज होता है, इसमें भी यही बात बोल रहा है वो, ठीक है। इसीलिए मैंने बोला भाई इसको आप बाद में समझना, अब आप इसको अच्छे से समझ सकते हैं। Where the circumference of sphere of art is in dynamic relationship with socio historical condition. जो हमारी सोशियो हिस्टोरिकल कंडीशन है, जो सोसाइटी की, जो हमारी हिस्ट्री की जो कंडीशंस हैं, वो हमारे, अ, अ, ये जो एस्थेटिक फंक्शन है उसको प्रभावित करती हैं, उसके साथ डायनेमिक रिलेशनशिप में। डायनेमिक मीन्स, अ, जो चेंज होता रहता है टाइम, टाइम टू टाइम, है ना। और जो हमारी सोशल हिस्टोरिकल कंडीशन है वो तो चेंज होती ही रहती हैं, ठीक है। अ, परिवर्तन तो म-, क्या बोलते हैं उस <laughs> वो स्टेटमेंट है, मैं स्किप हो गया भाई माइंड से वो, ठीक है। मतलब परिवर्तन जीवन का नियम है कुछ ऐसा, है ना। तो, अ, टाइम के साथ चेंज आते रहते हैं हमारी सोसाइटी में, सोसाइटी में क्या हम में भी आते रहते हैं, ठीक है। फिर आगे बात करते हैं, there is no aesthetic function that is independent of socio historical context. यहाँ पे कोई भी ऐसा एस्थेटिक फंक्शन नहीं है जो इससे इंडिपेंडेंट हो, मतलब इससे स्वतंत्र हो, वो चेंज होता रहता है of human reading and interpretation and evaluating it. जब ह्यूमन, अ, जो ह्यूमन इंटरप्रिटेशन होती है उस एस्थेटिक फंक्शन की, वो सोशियो हिस्टोरिकल कंडीशन के साथ चेंज होती रहती हैं। लाइक मैं, मेरा कोई वर्क है, अभी मेरी कोई पेंटिंग है या कोई भी वर्क है, अगर मैं ये, अ, सोशियो हिस्टोरिकल कंडीशन है, अ, लाइक अगर मैं इंग्लैंड में हूँ तो मैं इसकी कुछ और इंटरप्रिटेशन दूंगी, अगर मैं इंडिया में हूँ तो मैं इसकी कुछ और इंटरप्रिटेशन दूंगी, अपने पॉइंट ऑफ व्यू या अपने बैकग्राउंड के अकॉर्डिंग हम बात करते हैं। वो बोलते हैं ना, जिसकी जैसी सोच होती है वो वैसी ही बात करता है, ठीक है। वो तो थोड़ा डेरोगेटरी वर्ड है, मतलब नेगेटिव सेंस में है, लेकिन ऐसा होता है, रियल में होता है। जैसे ही हमारी थिंकिंग होगी, जैसे ही हमारा बैकग्राउंड होगा, जैसे ही हमारी मतलब, अ, जो, जो हमारी सोच होगी उसके अकॉर्डिंग हम, अ, उसकी इंटरप्रिटेशन करेंगे, है ना। यही बात बोल रहे हैं। आपको याद क्या करना है यहाँ से, ये आर्टिस्टिक प्रोडक्ट के बारे में बात करना, वो क्या है वो मैंने बता दिया। फिर आर्टिस्टिक प्रोडक्ट, प्रोडक्ट, प्रोडक्ट को ये दो भागों में डिवाइड करते हैं, मटेरियल आर्ट फैक्ट और एस्थेटिक आर्ट फैक्ट, और इनको भी आप देख लेना, इंपॉर्टेंट है ये दोनों टर्म। फिर बात करते हैं ये जो आर्ट फैक्ट है टाइम के साथ चेंज होता रहता है। हाँ, फिर ये स्ट्रक्चरलिस्ट के बारे में, स्ट्रक्चरलिज्म के बारे में बात कर रहे हैं। ये आइकन पता नहीं भाई ऊपर क्यों नहीं जाता, पहले तो चला जाता था।
अभी बात करते हैं स्ट्रक्चरलिज्म के लास्ट वाला पॉइंट, अपने ऐसे ही पढ़ो, मैं यहाँ पे पेन नहीं चलाऊंगी। ये स्ट्रक्चरलिज्म के बारे में बोल रहे हैं, ये बोल रहे हैं it is an epistemological stance. Epistemology क्या बोल रहे हैं, ये एपिस्टेमोलॉजी होता क्या है? It is a theory of knowledge and deals with how knowledge is gathered and from which source. जो एपिस्टेमोलॉजी है इसका बारे में बता रही हूँ मैं, ये क्या होती है। सबसे पहले तो ये देखो, एपिस्टेमोलॉजी होती है मतलब नॉलेज के बारे में बात करती है, ये नॉलेज की थियरी है। भाई नॉलेज कैसे तो गैदर होती है, मतलब हम नॉलेज को कैसे गेन करते हैं और किस सोर्स से गेन करते हैं, उसके बारे में स्टडी एपिस्टेमोलॉजी होती है। अब इसका क्या रोल था, ये जो हमारे Prague स्कूल के जो Jan Mukarovsky हैं वो बोलते हैं, स्ट्रक्चरलिज्म के बारे में बोल रहे हैं कि जो स्ट्रक्चरलिस्ट हैं, जो उनकी थियरी है वो एक एपिस्टेमोलॉजिकल स्टेंस है, मतलब वो नॉलेज पर आधारित है। The manner in which concept are formed and put into operation. ठीक है, तो यहाँ पे हमारे Jan Mukarovsky एंड होते हैं। तो आज की वीडियो को हम यहीं पे एंड करना चाहेंगे। और मैंने मतलब मैंने हर वीडियो में अपनी जो ये Literary_Theory है, जो सीरीज चली हुई है, इसको इतना सिंप्लीफाई करने की कोशिश किया है, मतलब इससे आगे सिंप्लीफाइड नहीं हो सकता, मतलब मेरे अकॉर्डिंग तो। और अगर आपको पसंद आता है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट जरूर करें। तो thank you, thank you for today.